आज के वीडियो में हम जानेंगे pregnancy test कब और कैसे करना चाहिए। अगर आपको मां बनने की ख्वाहिश है तो pregnancy की खबर आपके लिए एक बड़ी खुशखबरी से कम नहीं है। यह आपके जीवन और परिवार में खुशियों से भर देगी। लेकिन अगर आप अभी मां बनने की प्लानिंग नहीं कर रही हैं तो यह खबर दुखदाई भी हो सकती है। खैर, pregnancy की पुष्टि करने के लिए आपको एक प्रक्रिया से गुजरना पड़ता है जिसको मेडिकल भाषा में pregnancy test करते हैं। समय पर पीरियड्स नहीं आने पर तुरंत अपने मन में यह ख्याल आता है कहीं आप pregnant तो नहीं है। तो pregnancy test क्या है? हालांकि एकमात्र एक अनुमान होता है कि pregnancy की तरफ इशारा करता है कि आपको महीना नहीं आ रहा है। आप गर्भवती हैं या नहीं है, इस बात की पुष्टि pregnancy test के बाद ही होती है। स्त्री रोग विशेषज्ञ इस टेस्ट को कई तरीके से करते हैं। pregnancy test के दौरान आपके पेशाब में human chorionic gonadotropin, जिसको हम HCG कहते हैं, उस हार्मोन की मौजूदगी होती है और उसके स्तर का पता लगाया जा सकता है। HCG की मौजूदगी या गैर मौजूदगी इस बात का फैसला करती है कि आपका pregnancy test positive है या नेगेटिव है, आप pregnant हैं या नहीं। pregnancy test कब करना चाहिए? कई महिलाओं के मन में यह प्रश्न भी उठता है कि इंटरकोर्स के कितने दिन बाद pregnancy test करें। तो हम आपको बताते हैं कि इंटरकोर्स करने के बाद स्पर्म और अंडा आपस में मिलते हैं, इनके निषेचन की प्रक्रिया होती है और इसके बाद फर्टिलाइजेशन होती है। फर्टिलाइजेशन के बाद एम्ब्रियो जो है वो प्रत्यारोपित या इम्प्लांट हो जाता है। इस प्रक्रिया के पूरे होने के बाद आप pregnant होते हैं। pregnant होने के बाद आपके शरीर में HCG hormone का निर्माण शुरू हो जाता है और दो सप्ताह बाद वो हार्मोन पेशाब में पाया जा सकता है। इसका वैल्यू अगर 40 यूनिट से ज़्यादा है तो यूरिन pregnancy test positive आता है। क्लिनिक में pregnancy test किस तरह किया जाता है? पहला, पेशाब जांच द्वारा। इस प्रक्रिया में डॉक्टर आपके पेशाब के सैंपल लेते हैं और उसमें HCG की मौजूदगी और उसके स्तर की जांच करते हैं। जांच करने के बाद वो पुष्टि करते हैं कि आप गर्भवती हैं या नहीं हैं। आमतौर पर डॉक्टर इस जांच के लिए सुबह का पेशाब का सैंपल लेते हैं। खून जांच। पेशाब के साथ साथ डॉक्टर खून जांच की मदद से भी pregnancy का पता लगाते हैं। खून जांच के जरिए ओवुलेशन के लगभग एक हफ्ते या फर्टिलाइजेशन अंडे के ट्रांसप्लांट होने के एक दो दिन के अंदर ही pregnancy की पुष्टि की जा सकती है। इस जांच की मदद से डॉक्टर एक्टोपिक या मोलर pregnancy का भी पता लगाते हैं, जिसको हम सीरम बीटा HCG कहते हैं। अल्ट्रासाउंड द्वारा इस विधि के जरिए डॉक्टर आपके गर्भ में पल रहे एम्ब्रियो जब वो फीटस में कन्वर्ट हो जाता है तो फीटस की फोटो कंप्यूटर स्क्रीन पर देख सकते हैं, जिसमें आप सोनोग्राफी इमेज में अगर pregnancy four to five weeks के बाद अल्ट्रासाउंड में दिखाई दी जा सकती है। डॉक्टर आपकी pregnancy की 100% सही पुष्टि कर सकते हैं, चाहे वो यूरिन टेस्ट के द्वारा हो, चाहे वो सीरम बीटा HCG हो, चाहे वो अल्ट्रासाउंड द्वारा की जा रही हो। कृपया अपने डॉक्टर से परामर्श ज़रूर लें और अपनी pregnancy को सेफ बनाएं।